लखनाओ के CMS-RDSO कैंपस में चार दिफसी अंतराश्ट्रे खेल उलम्पियाट दोहज़ाट चौबिस का उधगाटन किया गया विधायक आशीश कुमार सिंग ने दीब प्रजुलित कर कारिकरम का शुभारम किया समारों में देश, विदेश के बच्चों ने सांस्कृतिक कारिकरम प्रस्तुत की और शान्ती का संदेश दिया इस आयोजित में श्रीलंका, नेपाल और भारत के विभिन प्रदेशों से लगभग 500 बाल खिलाडी भाग ले रहे हैं इस उलम्पियार में ट्राक एंड फील, बेडमिंटन, जूटो कराथे और वार विवाज जैसी प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएंगे मुखे अतती आशीश कुमार सिंग ने कहा कि खेलों में अनुशासन और खेल भावना से ही अच्छे खिलाडी बंदियों हैं जो भविश्य में ओलम्पिक चैंपियन बन सकते हैं CMS प्रबंदग गीता गांधी किंगडन ने इस आयोजिन को विश्व शान्ती और एकता का प्रतीक बताया स्परदा दोहजार शौबेस की संयोजिका जयोचना अत्तुल ने कहा कि ये ओलम्पियाड बच्चों के लिए अपनी प्रतिबहा प्रदर्शित करने का बहतरी इनमंच है प्रतियोगिता हो रही है अंतराष्टी ओलम्पियाड की इसमें 25 देश 25 देश की टीमें और पांच अंतराष्टी टीमें भाग ले रही हैं निश्चित तोर पर CMS यहां की सबसे बड़ी संस्था है जहां से बहुत से बच्चे देश विदेश में इसका नाम कर रहे हैं और निश्चित तोर पर आज जगदिस गांधी जी हमारे पीच में नहीं है लेकिन उन्होंने जो एक शिच्छा के प्रति एक अपना मिशन है उसको लेकर उनके परिवार के लोग मैडम गांधी और उनकी बेटी चल लए हैं उनको बहुत शुपकाम नहीं प्रेशित सपर्धा जो है एक नई उम्मीद के साथ अपने इस साल स्राट किया है कोविट के समय दो साल ऑनलाइन हमने किया इसको ऑनलाइन हमारे जो सफ़र की बैनेजर सर्थ है उनका यह ड्रीम था कि हम इसको नया नाम दे तो सपर्धा के नाम से जब आईउजित किया जा रहा है इ कि दूसरे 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 से लोगों को बुलाना बच्चे को बुलाना हमारे बच्चे उनसे मिल पाए को लाबरेट कर पाए जिसकी बात हम करते हैं जिसकी बात हम करते हैं जिसका नाम जिसमें एक बहुत इंपॉर्टन सी है जो कि कोलाबरेशन है और टीम बग कि देश का गया और इसमें चार देशों के लोग बच्चे आए हैं और दो आपते हैं परकती तहशी है और म्सक्राइब देश weather छोट में और सारे participants बिलकुल तयार हैं, तत्पह हैं, पार्टिसिपेट करने के लिए, दो दिन का competition रहेगा, 7th and 8th, जिसमें की judo, karate, badminton और athletics, ये organized किया जाएगा. इसमें हमारे देश के कई प्रदेशों से 743 बच्चे आए हैं, और हमारे आसपास के देशों से भी जैसे मुरेशिस, नेपाल, श्रीलंका. गुल मिला करके इन से जो हैं, वो बहुत सारी participants आए हैं, और यहाँ पर जो games खेले जाएंगे, वो हैं judo, karate, badminton और athletics, अथलेटिक्स के फरत-फरत तरीके के games. तो यह एक बहुत ही बड़ी चीज है, इस event का नाम है स्परधा, और यह हमारे RDSO campus के एक tradition रहा है, कि वो हमेशा sports के उपर, खेलकूत के उपर एक समारों का organization करते हैं बच्चों के लिए, युदकों के लिए, और खेलकूत से जो है, आपको पता ही है कि खेलकूत से कितना जादा सकारात्मक जो है, वो एक सोच बनती है बच्चों की, और बच्चों को जो है, खेलकूत से resilience ज जीकते भी हैं, तो हार को कैसे अपनी stride में लिया जाए, हार से हिम्मत नहीं हार नहीं है, हार का माने यह है कि हमें फिर उठकर के दुबारा किसी और दिन के लिए और भी बहतर करने की रियारी कर दी है